हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाएंगे बहुत ही sasti mithai ki recipe और हम इस मिठाई को बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बनाकर रेडी करेंगे, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी और यमी बनती है। तो वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हमने एक पैन रखा है गर्म होने के लिए। आप कोई भी कप सेट कर लें, उसमें से आप मेजर कर लें। तो वन फोर्थ कप हम यहाँ पे घी डाल देंगे और घी को गर्म होते ही यहाँ पे एक कप से थोड़ा सा कम थ्री फोर्थ कप हम यहाँ पे मैदा डालेंगे। मैदे को हम अच्छे से भून लेंगे जब तक इसमें से बहुत अच्छी सी सौंधी सौंधी सी खुशबू ना आने लग जाए। तो इसे हमें मिलाते हुए अच्छे से भून लेना है। तो हमें मैदे को लो फ्लेम में ही भून लेना है, हाई फ्लेम या मीडियम फ्लेम में नहीं भूनना है, नहीं तो मैदा जल जाएगी। तो हमें लगभग इसे छः से सात मिनट हो गए थे भूनते हुए। हमारी मैदा जो अच्छे से भुन गई थी, मैंने उसे ट्रांसफ़र कर लिया एक बर्तन में। उसके बाद सेम पैन में जो है मैंने एक कप चीनी डाला है। जिस कप से मैदा लिया था सेम कप से एक कप हम चीनी ले लेंगे और आधा कप पानी डाल देंगे इसमें, अच्छे से मिला देंगे। और इसे हमें एक चाशनी तैयार करनी है, तो सिर्फ एक तार की चाशनी बनानी है हमें। चाशनी बनाने के लिए आप इसे चम्मच की हेल्प से चलाते रहें, इसे छोड़ना नहीं है। और मीडियम फ्लेम में आप इसे पकाएं तो हमारी जो चाशनी है परफेक्ट बनकर आएगी। तो देख सकते हैं कि इसमें से जो एक तार बननी शुरू हो गई है, तो हमारी चाशनी तैयार हो चुकी है। इससे ज़्यादा हमें चीनी को नहीं पकाना है। तो अब हम यहाँ पे इसे अच्छे से मिला देंगे एक बार और यहाँ पे भुनी हुई जो मैदा है, सारे मैदा को हम इसमें ऐड कर देंगे। तो ध्यान रहे कि मैदे को डालते वक्त आप गैस का फ्लेम को बिल्कुल स्लो कर दें और गैस का फ्लेम को स्लो करने के बाद ही यहाँ पे मैदा को डालें। और हम यहाँ पे फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर डाल देंगे। यहाँ पे आप केवड़ा वाटर भी थोड़ा सा डाल सकते हैं या फिर रोज़ वाटर भी ले सकते हैं। तो इसे डालने के बाद हम इसे चलाते रहें और इसे छोड़ना नहीं है इस वक्त, इसे चलाते रहना है, नहीं तो इसमें लम्प्स पड़ जाएंगे। हम इसे लो फ्लेम में ही इसे पकाएंगे और चम्मच के हेल्प से इसे दबाते हुए इसमें से जितने भी लम्प्स है, गुठलियाँ बनी हुई हैं, सारे गुठलियों को तोड़ करके हम इसे मैश करते रहें। तो आप इसे लो फ्लेम में ही इसे पकाते रहें, इसे हाई या मीडियम नहीं करना है, लो फ्लेम में ही हमें इसे कुक करना है। तो इसे चलाते रहना है, छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है। तो देख सकते हैं कि इसमें से बड़े-बड़े बबल्स आने लग गए हैं। तो इस वक्त आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देनी है, आप गैस का फ्लेम को स्लो ही रखें। उसके बाद यहाँ पे हम नारियल का पाउडर ऐड कर देंगे एक टेबल स्पून और दो table spoon milk powder add करेंगे हम। नारियल पाउडर जो है ऑप्शनल है, आपको अगर पसंद है तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप कर दें। और मिल्क पाउडर से हमारी मिठाई में खोआ का टेस्ट आएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इसमें से। तो इसी के लिए हमने दो table spoon milk powder add किया है।
आपको बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि ये आपने घर पे बनाया है। इस मिठाई को आप जिसे भी खिलाएंगे आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे, कोई नहीं कहेगा कि आपने घर पर बनाया है। तो इसे चलाते हुए हमें लगभग दो से तीन मिनट हो गए थे। तो हमारी जो मिठाई की कंसिस्टेंसी इस तरह से हो जाएगी, इससे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है, नहीं तो जलने लग जाएगी। और तुरंत ही एक प्लेट में इसे ट्रांसफ़र कर लेना है। और इस प्लेट में जो है मैंने पहले से घी ग्रीस करके रखी हुई थी। प्लेट में थोड़ा सा घी ग्रीस करने से क्या है कि हमारी मिठाई बहुत ही आसानी से निकल जाती है। उसके बाद हम यहाँ चम्मच के हेल्प से इसे फ्लैट कर देंगे। और मैंने इसमें जो है कुछ पिस्ता के कतरन डाले थे, जिस वक्त मैंने नारियल पाउडर और मिल्क पाउडर डाला था, तो आपको अगर पसंद हो तो ले सकते हैं। तो मैंने हाथों से इसे छू करके देखा, ये बहुत अच्छे से सेट हो रही है, हाथों पे बिल्कुल भी नहीं लग रही है। तो ऊपर से भी हम थोड़ा सा पिस्ता के कतरन डाल देंगे और इसे चम्मच के हेल्प से थोड़ा सा प्रेस कर देंगे ताकि ये बहुत अच्छे से सेट हो जाए। तो आप इसी वक्त इस बर्फ़ी को काट कर रख सकते हैं। ठंडी होगी तो थोड़ी सी सख्त हो जाती है, फिर काटने में थोड़ी सी दिक्कत होती है। तो इसी के लिए आप इस टाइम जो है काट के इसे सेट होने के लिए रख दें। तो मैंने ठंडी होने के बाद इसमें से कट लगाया है, थोड़ी सी सख्त हो गई थी, लगती है सख्त लेकिन खाने में ये जो है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और मुंह में घुल जाती है ये मिठाई। तो एक बार ज़रूर ट्राई करना इस रेसिपी को। तो इसे हम कट कर लेंगे अच्छे से, आपको जिस साइज़ में कट करनी है आप कट लगा सकते हैं। तो देख सकते हैं कि मैं इसे आपको तोड़कर भी दिखा रही हूँ, बिल्कुल सॉफ्ट है ये। तो कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी कमेंट में ज़रूर बताएं, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, इंजॉय करें। और मेरे चैनल में अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर प्रेस करें और मुझे इसी तरह से आप सपोर्ट करते रहें, इसके लिए आपको बहुत बहुत थैंक यू। तो मिलती हूँ एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ, तब तक मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़, दिल then, take care, bye bye.